बहुत ही खतरनाक जगह है, यहाँ थोड़ी भी गलती हुई तो लुढ़क के नीचे सीधा। तो फ्रेंड्स अभी हम निकल गए हैं यहाँ से और जा रहे हैं पहले शामलाजी, शामलाजी से मेश्वर डैम और उधर से जाएंगे polo forest. एक्चुअली हमने तत्काल एकदम फ़ौरन प्लान कर दिया है, तत्काल एकदम फ़ौरन बाइक भी सर्विस करा लिया और हम निकल गए यहाँ से। आशा करते हैं कि ये यात्रा बहुत ही सुखद और सफल रहे। तो अभी हम बीच के रास्ते से निकले हैं, थोड़ा एडवेंचर है यहाँ पे, here you can see. So बहुत ही खतरनाक जगह है, शॉर्टकट तो है नहीं, उस साइड आर सी सी रोड दिखा रहा है, सो we can go. यहाँ थोड़ी भी गलती हुई तो लुढ़क के नीचे सीधा। तो ये है एक ब्रिज, यहाँ से क्रॉस करके हम उस साइड चढ़ जाएंगे। ओ my God, adventure तो है पर जाना पड़ेगा। हमने अभी कोई राइडिंग गियर्स या कुछ पहना नहीं है क्योंकि शॉर्ट राइड थी और हमें कहीं भी स्टॉप नहीं लेना था, तो वो एक समस्या थी, तो उसकी वजह से हमने कोई राइडिंग गियर्स अभी पहने नहीं है, सिर्फ हैंड ग्लव्स है क्योंकि शांति से ही जाना है अपने को, एकदम एंजॉय करते करते, कोई जल्दी नहीं है। डेढ़ सौ दो सौ किलोमीटर तो ऐसे ही हो जाएगा। अभी सुबह के बजे है सात बज के सोलह मिनट, सवा सात बजे है और हमें काटना है अभी तिरानवे किलोमीटर, अठारह किलोमीटर क्रॉस किया है ऑलमोस्ट हमने, और डेढ़ घंटे जितना रास्ता तो दिखा रहा है, एक घंटा और इक्कीस मिनट, इक्यासी किलोमीटर लेफ्ट। यहाँ पे आपको ऐसे मिट्टी के सस्ते वाले पहाड़ देखने को मिल सकते हैं, ऐसे कुछ रास्ते हैं, पर बहुत मज़ा आता है। देखिए डैम आ गया है यहाँ पे, पानी नहीं है बिल्कुल, थोड़ी बारिश होगी तो शायद यहाँ पे आसार है। देखो भाई अब तो हर संडे कुछ ना कुछ छोटा मोटा प्लान तो करना है, let's see, क्योंकि हर संडे ज़रूरी नहीं है कि हम निकल पाए, पर मैक्सिमम ऐसा ट्राई करना है कि छोटा तो छोटा राइड तो करे, अर्ली मॉर्निंग निकले दोपहर तक वापस आ जाए, ऐसा कुछ आसपास में, क्योंकि बहुत कम जगह है पर घूम सकते हैं। अगर आप ढूंढने जाओ तो भगवान भी मिल जाएगा, तो फिर जगह क्या बड़ी बात है। देखिए पहाड़ दिखना शुरू हो गए, आप देख सकते हो। अभी शामलाजी सैंतीस किलोमीटर दूर है। This is the location. वाह, मैं पहले उदयपुर बाइक राइड किया था, बहुत मतलब दस साल हुआ होगा, तो it was my first ride on Avenger two twenty. तो शामलाजी से मैं गुजरा था सही, पर जा नहीं पाया था due to lack of time, पर मैं पहली बार जा रहा हूँ। वहाँ से मैं गुजरा तो बहुत बार हूँ, पर जा रहा हूँ पहली बार। ये उदयपुर राजस्थान वाला हाईवे है, तो यहाँ से आप सीधा उदयपुर भी जा सकते हो। एक सौ पैंतालीस किलोमीटर अप्रॉक्सीमेटली यहाँ से पड़ेगा आपको। यहाँ से पतली गली में निकल जाओ।
क्या भाई क्या सीन है, ऐसी कोई जगह पे चाय टपरी मिल जाए जो हमें शायद मिल गई है। आ, नहीं इधर पे भी नहीं रुकना है। ओ my God क्या प्लेस है यार। मैं कुछ ऐसा दिख रहा हूँ भाई, ये है लोकेशन। अगर बीच में कोई चाय टपरी होती ना उधर पे तो मैं डेफिनेटली जाता, बाइक जैसे तैसे घुसा के चढ़ा के ले जाता। और ऐसी जगह पे अपने को सामने वाले रोड पे भी मिल जाता है ना, तो स्पेशली कट मार के उधर जाएंगे, चाय वाय पिएंगे, थोड़ा नाश्ता वास्ता करेंगे। फाइनली जगह मिल गई है, यहीं पे सोच रहे हैं कि नाश्ता वास्ता कर ले, चाय वाय फूंक ले, मतलब पी ले। तो चलिए चाय वाय पी लेते हैं, चलिए अंदर बैठ जाते हैं। तो अभी हम होटल से थोड़ा नाश्ता वास्ता करके निकले हैं। पंद्रह किलोमीटर है शामला जी। सीधा एंट्री गेट का ही मैंने लोकेशन डाला है, मतलब इधर उधर टाइम वेस्ट ना हो।
तो शामला जी आ गए हैं। अभी अंदर कैमरा अलाउ नहीं है, that's why we can not shoot, तो हमने अंदर शूट नहीं किया है। तो ये है शामला जी, ये बहुत ही एंशिएंट, मतलब बहुत ही पुराना टेम्पल है, एंशिएंट टेम्पल है।
D J I Action to कैमरे में एक घटिया चीज़ क्या है पता है? कब आप रिकॉर्डिंग चालू करते हो बंद करते हो चालू बाइक में आपको पता ही नहीं चलेगा। बहुत ही घटिया चीज़ है। मेरा इधर मंदिर के आते वक्त का शूट है ना, वो हुआ ही नहीं है। मतलब इतनी घटिया चीज़ है कि मैं मतलब बहुत डिसअपॉइंट हूँ। लास्ट राइड एक्सपीरियंस में भी ये हो चुका है। अंदर कैमरा ले जाना मतलब प्रोहिबिटेड था, मतलब मंदिर के अंदर, तो हम अंदर का शूट नहीं कर पाए। और this is the exit. और यहाँ से हम मेशो डैम जाएंगे, यहाँ लोकेशन डाला हुआ है, वन पॉइंट सेवन या एट किलोमीटर जितना है, पाँच मिनट का रास्ता दिखा रहा है, वहाँ जाएंगे। यहाँ से यू टर्न बता रहा है। देखिए ये रोड है ना बहुत ही मस्त है। Let's see return के वक्त अगर ये रास्ता आता है तो शूट करेंगे। और ये है यहाँ से मेशो डैम का रास्ता, वहाँ कुछ शूट हो सके तो शूट करेंगे। And then back to Polo Forest route.
सोचते हैं कुछ होता है कुछ। यहाँ पे रास्ता थोड़ा घाट जैसा आता है, मेशवो डैम वाला रोड है उधर पे, एंड then उधर से सर्च करना है सीधा polo forest. तो हमारा लोकेशन जो डेस्टिनेशन वन था वो वन डेस्टिनेशन हमारा कंप्लीट हो गया है, Shamlaji temple, and now we are going for Meshwo dam and then will continue ride for Polo Forest. उधर तक का भी रास्ता बहुत ही मस्त है, वो सब ट्राइबल एरिया है, मतलब जो polo forest का है ना वो एरिया, ये घाट जैसा रास्ता है पूरा। यहाँ पे करेंगे शूट अगर लगा तो, otherwise we will terminate our plan. So here the location, बहुत ही अच्छा लोकेशन है। It's look like oh my god, it's superb superb, बहुत ही बेहतरीन, लाजवाब, सही है भाई। यहाँ अंदर एक एक जगह बाइक उतारा है, हालांकि हम ऐसे ही जगह पे करते हैं शूट। देख के आते हैं रास्ता है या नहीं।
રસ્તો તો છે, જોઈ લઈએ રસ્તો છે કે નહીં।
Project under fishers department of Gujarat state. अंदर बाइक લઈ જવા દેશે? हाँ, ખાલી અહીંયા સુધી લઈ જાઉં. चलो परमिशन है, थोड़ा संभाल के जाना पड़ेगा। Let's see, this is the point for video shoot. D S L R वहाँ पे निकल सकते हैं। आए धीरे धीरे भाई, इसको बोलते हैं लोकेशन। हम हर एक जगह पे ऐसा कोई लोकेशन ढूंढ ही लेते हैं, राइट। पर अननोन जगह पे बहुत ही ज़्यादा दूर बाइक ले जाने से पहले उसका परीक्षण कर लीजिए। So here is the place. यहाँ अपने को पता नहीं है, कोई रिस्क नहीं लेना, नहीं जाना है। ये फिशर्स के लिए ये जगह है स्पेशली, उधर पे लिखा है और उन्होंने बोला है, परमिशन तो दिया है, बट केयर लेना है, केयरफुली इधर पे जो भी करना है केयरफुली करना है। फाइन, बहुत ही बढ़िया प्लेस है।
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally.
तो भाई यहाँ पे वीडियो शूट किया था, देखो लोकेशन, ये फिशर्स के लिए है तो काफ़ी लोग आते नहीं होंगे उनके सिवा। हमारे कैमरामैन और V F x graphic designer और आर्टिस्ट ये है मिस्टर पार्थ, मेरे भांजे, और उसमें से एक नहीं आया। अभी हमें लोकेशन करना है polo forest के लिए। जैसे घाट से आ रहे हो ना, ऐसी फीलिंग आ रही है। वैसे घाट ही बोल सकते हैं इसको, पहाड़ का ऊपरी हिस्सा है तो उसे घाट ही कह सकते हैं। तो हम मेशो घाट से, मतलब जो ये है ना मेशो डैम से नीचे उतर गए हैं और बाहर के रास्ते पे थोड़ा रेस्ट लेके पानी पिएंगे और अगले डेस्टिनेशन यानी कि polo forest का लोकेशन लगाएंगे। यहाँ पे रुकेंगे, यहाँ से टर्न लेके ये हाईवे चढ़ना पड़ेगा। तो यहाँ श्यामला जी जो टेम्पल था उधर से ही ठीक सामने रास्ता है। यहाँ पे शूट नहीं हुआ था, मुझे यहाँ पे शूट करना था एक्चुअली, don't worry. यहाँ पे मैप भी ठीक से दिख नहीं रहा है।
Polo forest का जो रास्ता है ना, जो अंदर जाएगा, वो सीरियसली बहुत ही औसम है। अब यहाँ से कौन सा रास्ता कनेक्ट होता है मेरे को नहीं पता, पर हम घर से जाते हैं ना तो वो रास्ता शॉर्ट पड़ता है। ये थोड़ा घूम के जा रहे हैं क्योंकि हमें शामलाजी आना था, राइट। ये दिख नहीं रहा डिस्प्ले, एंड्रॉयड सीरियसली बहुत ही बकवास चीज़ है। सो ये रास्ता जा रहा है इडर साइड, इडर मतलब ये polo forest उसी साइड आया है। हाँ साधु साधु। ये एक छोटा सा ब्रिज आ गया है, यहाँ पे आजू बाजू खेत है, मतलब हालांकि पूरा रोड खेत वाला ही था, पर यहाँ से टॉप व्यू से दिख रहा है बहुत मस्त। यहाँ पे एक मस्त डिफरेंस दिख रहा है, एक साइड ग्रीनरी और उस साइड क्राउड। मतलब अभी गांव की हालत भी ऐसी हो रही है, गांव को लोग सिटी बनाने पे तुले मत करो मेरे भाइयों, ऐसा कोई ज़रूरत नहीं है। सिटी वालों मतलब सिटी में जाके आप देखो क्या हालत है, अभी सबका लाइफ कम हो रहा है। उसका रीज़न यही है कि we are getting far from the nature. हमारा जो कनेक्शन है वो टूट रहा है, जहाँ देखो रास्ते बन रहे हैं, पेड़ कट रहे हैं, तो प्लीज़ दूर मत जाइए नेचर से। और अभी तो गवर्नमेंट भी कोई एनवायरनमेंट के साइड देख ही नहीं रही है, कोई भी मतलब सीरियसनेस नहीं है, ये बहुत ही तकलीफ है।
લે, તું તો જબરો ઉતરે ચપ્પલ પહેરી.
ये हमारा गाइड है भाई। अभी हम काफ़ी टॉप पे है और ये भैया बोल रहे हैं कि ये हार्ड लेवल पे है, हमें अभी भी शायद आठ सौ मीटर से एक किलोमीटर जितना रास्ता बाकी है।
चलो कम ऑन।
फाइनली मिशन पार, रेस्ट ले लिए। ये बहुत ही टफ है, तो चढ़ना थोड़ा फिर भी इजी रहेगा, पर उतरना it's quite critical, so be careful on this way. अभी हम काफ़ी टॉप पे हैं और उतर रहे हैं। मांझे साहब की ये हालत है अभी। अभी यहाँ उतर के यहाँ से अभी जाना है। हार्डेस्ट ट्रैक है ये।
हम नीचे आ गए। हाँ हाँ, નાવા પડે તો જો ગજબ. એ દૂર હતા તમે કહેતો ના. ચૌદ ગ્લાસ એમ ત્યાં બે ગ્લાસ એવાના બાર હતા.
Thank you भाई।
Most welcome.
भाई अब जब भी polo forest आओ, ये बंदे को देख लो, इसके पास गाइड लो, बहुत मज़ा आया। अगर आपको polo forest आना है तो मैं इनका नंबर मैं यूट्यूब में डाल दूंगा, तो आप इनसे कांटेक्ट कर सकते हो। सो गाइस अभी हम polo forest से निकल रहे हैं ऑलमोस्ट। जो गाइड थे ना उन्होंने जो ट्रैकिंग करवाया, और ऐसा लगता है ना पूरा पोलो घूम लिया, पर सही है। मैं बोलूँ तो गाइड ले लेना चाहिए, भले ही आपको जब वो समराइज करके दिखा दे, पर गाइड होना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। गाइड नहीं लेते अगर आप नो नो वो लोकेशन से तो you can go for it, पर आप सिंगल डे लेके आए हो और आपके पास गिनती का टाइम है तो आप गाइड ले लो। दो सौ रुपया लिया, ये गाइड का नंबर मैं दे दूंगा। बहुत कम गाइड मेरे को देखने को मिले इधर, बच्चा ही था वो और पार्ट टाइम ये कर रहा है, तो उसको सपोर्ट भी हो जाए। और दूसरा क्या है कि एक दिन में या मैं हमने दो घंटे में घूम लिया यहाँ पे, दो से ढाई घंटे में, तो उसके बदौलत वो है, तो थोड़ा एडवेंचरस हो गया। हाँ वहाँ पर हम शूट नहीं कर सके because मेरा डी जे आई का कैमरा भी चार्जिंग में था और वो पूरा चार्ज नहीं हुआ था। अभी भी पावर मॉड्यूल सिर्फ सिक्सटी सेवन परसेंट या सेवेंटी परसेंट शायद मुश्किल से चार्ज हुआ होगा। तो डी एस एल आर से हो सके उतना शूट किया है। तो जब भी आओ गाइड भी रखो, और अगर बच्चे हैं तो केयरफुली करवाओ ट्रैक। बच्चों को घबराना नहीं चाहिए, पर जो फैक्ट चीज़ है, जो जहाँ पे अपना प्रिकॉशन और ध्यान रखने जैसा है तो वहाँ पे हमें ध्यान रखना ही चाहिए। तो बहुत ही अच्छा रहा, क्वालिटी टाइम में हम घूमे। ओके, और यहाँ हम रिटर्न भी हो रहे हैं, ढाई घंटे का रास्ता दिखा रहा है, तो साढ़े चार पाँच बजे शायद पहुँचेंगे। बीच में एक छोटा सा रेस्ट लेंगे। हमारा फासला चौहत्तर किलोमीटर से दूर है अभी, डेढ़ घंटा जितना अप्रोक्सीमेटली दिखा रहा है। भाई ये पहाड़ इतना बड़ा है, इधर फोटो शूट करने का मन हो गया। નાસ્તો કરો જ પાર્થ અહીંયા। हाँ મસ્ત જગ્યા છે ને, એટલે મેં કીધું સ્ટોપ લઈ લો। यहाँ पे फाइनली स्टॉप लेके, अच्छी जगह है। देखते हैं अभी क्या मंगा सकते हैं। तो अभी हम ये होटल से निकल रहे हैं। यहाँ लुक अच्छा था इसीलिए रुके थे, और कुछ नहीं खाया हमने, सिर्फ बटर मिल्क के दो ग्लास एक एक हमने पिए। मस्त जगह है ये। जैन मंदिर है जो तालाब के बीच में है। जब हम आए थे छः सात साल पहले तो इधर आए थे। बहुत ही बड़ी चट्टान है यहाँ पे, पर व्यू बहुत मस्त आ रहा है। काफ़ी हमने इधर पे रेस्ट लिया। देखिए शामला जी वाला रास्ता आ रहा है ना, वो हम डायरेक्टली उधर से गए थे, और ये बीच में से होके हम सीधा अहमदाबाद वाले रास्ते पे टर्न लेके।